Hello student, once again you are most welcome in this class in which I am going to teach you workbook of Vatika, that is workbook of Hindi class 5. आज पढ़ने वाले इसमें चैप्टर 9 जिसका नाम है तीन सवाल, यानी एक राजा के मन में उठने वाले तीन सवाल क्या थे वो आपने चैप्टर में पढ़े होंगे और कैसे उसको उन तीन सवालों का जवाब एक साधु के द्वारा दिया गया, उससे संबंधित इसमें एक्सरसाइज है। यहाँ से आपको कुछ ग्रामर टाइप और कुछ क्वेश्चन आंसर सीखने के लिए मिलेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन, एक नीचे दिए गए शब्दों के अर्थ सरल भाषा में लिखने। आपको नीचे दिए गए जो शब्द है इनका मीनिंग लिखना है केवल। तो अभिवादन का मतलब होता है प्रणाम करना, वंदना करना, ये होता है ना अभिवादन, किसी को संबोधन करना। चेतना का मतलब होता है याददाश्त। अचकचाना का मतलब होता है हिचकिचाना, किसी बात को कहने में थोड़ा हिचकिचाहट महसूस करना, वो अचकचाना कहलाता है। मुग्ध का मतलब होता है मनमोहक हो जाना, आपको अच्छा लगना। अपशब्द का मतलब होता है गलत शब्द कहना या किसी को गाली गलौज देना। सेकंड क्वेश्चन है, सेकंड क्वेश्चन हमको प्रश्न के आंसर लिखने हैं। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिएगा। आप अपने सवालों का उत्तर पाने के लिए राजा ने क्या घोषणा करवाई? तो राजा ने इस बात की उद्घोषणा करवा दी कि जो भी उसके तीन सवालों का जवाब देगा उसे यथेष्ट पुरस्कार दिया जाएगा, यानी कोई ठीक ठाक सा उसको पुरस्कार मिलेगा। राजा जब साधु से मिलने गए तब साधु क्या कर रहे थे? तो साधु अपने झोपड़ी के सामने जो जगह पड़ी थी उसको एक कुदाल लेकर के वह खोद रहे थे। साधु के अनुसार सबसे सही समय क्या है? देखिएगा क्या होता है, सबसे सही समय वह होता है जब हमारे पास किसी तरह की शक्ति हो, यानी काम करने अगर आपके पास शक्ति है तो कभी भी किसी काम को करना आप स्टार्ट कर सकते हैं। साधु के अनुसार अनुसार सबसे महत्व का आदमी कौन है? देखो सबसे महत्व का आदमी कौन होता है कि आपके जो साथ है या आप जिसके साथ हैं वही आपका महत्व का आदमी होता है, क्योंकि ज़रूरत पड़ने पर जो तुरंत आपके साथ है वही काम में आएगा, बाहर वाला काम में नहीं आएगा। राजा ने घायल व्यक्ति के साथ क्या किया? तो राजा ने उसकी व्यक्ति की मरहम पट्टी की, जो घायल था उसकी दो तीन बार लगातार मरहम पट्टी की तो उसका खून बहना बंद हो गया था और वह ठीक हो गया। साधु के अनुसार जीवन की सफलता किस में है? देखिए इसमें साफ साफ कहा गया है कि दूसरे की मदद करना ही जीवन की सफलता है। हमें जीवन इसलिए मिला है कि हम दूसरों के काम आएं, इसी में जीवन की सफलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि इनके विलोम शब्द हमें लिखने हैं शब्दों के, जैसे अपमान का सम्मान करना, निश्चित का अनिश्चित, ज्ञान का अज्ञान, अ लगाने से भी अक्सर शब्दों का विलोम बन जाता है। चेतन अचेतन, महल का झोपड़ी हो जाएगा, सफलता असफलता, आवश्यक अनावश्यक। अभिवादन का मतलब होता है अलविदा कह देना, विदाई दे देना। पास का दूर होता है और संध्या का सुबह होता है। संध्या का मतलब होता है शाम।
और ये प्रत्यय, प्रत्यय मतलब लगाना है, प्रत्यय किसी शब्द के पहले लग करके नया शब्द बना देते। जैसे मान है, इसके आगे प्रत्यय लगा दिया तो प्रतिमान हो गया। फिर अभिमान हो गया, अभिप्रत्यय कहा जाएगा, मेह प्रत्यय कहा जाएगा और अप भी प्रत्यय होगा। तो अभिमान, मेहमान और अपमान, ये प्रत्यय लग करके नए शब्द बन जाते हैं। नीचे दिए गए शब्दों के हमें तुकांत शब्द लिखने हैं, जैसे महल का महल, ऐसी ही आपके शब्द सब मुँह से प्रोनाउंसिएशन निकलेगा तो तुकांत शब्द हो जाएंगे। जैसे महल का पहल, सबसे, कब से, हवा, दवा, सुलाया, रुलाया या ध्यान, ज्ञान। तो ये तुकबंदी वाले शब्द होते हैं, इनकी मीनिंग से कोई मतलब नहीं। और अगले क्वेश्चन में किसी वाक्य को उन्होंने इधर से उधर करके लिख दिया, आपको सही क्रम में लिख करके मीनिंगफुल बनाना है। जैसे तीन मन सवाल उसके में उठे एक दिन, तो कोई सही वाक्य नहीं बनता, तो इसको हमें सही करके बनाना है। एक क्रम से इन शब्दों को रख करके हमें एक सही अर्थपूर्ण वाक्य बनाना है। तो एक दिन उसके मन में तीन सवाल उठे। इसी प्रकार से यहाँ पर बहुत कुछ लिखा हुआ है आगे पीछे, तो इसका जो हम सही वाक्य बनाए वो होगा किसी कार्य को करने का सही समय कौन सा होता है, कौन सा कार्य सबसे आवश्यक है, और ठीक समय पर कार्य पूरा करने का करने का एक सही तरीका है, करने का एक सही तरीका है। यहाँ पर ये एक्स्ट्रा शब्द लिख गया है, करने का एक सही तरीका है। ठीक समय पर कार्य कर, पूरा करने का एक सही तरीका है। और लास्ट दो क्वेश्चन इस प्रकार से हैं कि आपने कहानियों में राजा के बारे में सुना और पढ़ा होगा, आपके अनुसार एक राजा में क्या क्या गुण होने चाहिए, यानी राजा के अंदर कौन से गुण होने चाहिए जिससे वह राजा बनने लायक हो। तो देखिए यहाँ पर तीन चार पॉइंट हमने लिखे, लिखने के लिए आपसे कहा गया था लेकिन हमने लिखे हैं, आप पढ़ सकते हैं। जो भगवान में विश्वास रखता हो, पहला गुण राजा के अंदर ये होना चाहिए, यानी ईश्वर में उसकी आस्था हो। दूसरा है राजा ऐसा होना चाहिए जो प्रजा के हित के लिए हमेशा सत्य बोले और सत्य को स्वीकार करने की हिम्मत भी रखता हो। तीसरा पॉइंट ये होना चाहिए राजा दूरदृष्टि रखने वाला होना चाहिए, यानी वह आगे तक की सोचता हो। और चौथा पॉइंट ये कि राज्य को उसमें से एक भी पैसा अपने पास ना रखता हो, राज्य को उसका पैसा राज्य का है, ऐसा नहीं वह अपना मान करके और उसको खर्च कर ले अपने निजी कार्यों में। और अंतिम क्वेश्चन इसका है, जैसे मैं हर दिन पाठशाला जाता हूँ, मैं हर दिन पाठशाला जाता हूँ, तो यहाँ पर अब ये मैं जो सर्वनाम है इसे हटा करके और भी सर्वनाम है जैसे तुम है, आप है, वह है, बे है, इन्हें लगा करके भी तो शब्द बनाए जा सकते हैं। तो हम हर मैं की जगह तुम रखेंगे तो ये हो जाएगा तुम हर दिन पाठशाला जाते हो। फिर मैं की जगह मैं आप लगाऊंगा, अब हो जाएगा आप हर दिन पाठशाला जाते हो। फिर मैं इसकी जगह वह लगाऊंगा, वह हर दिन पाठशाला जाता। इसी प्रकार से बे लगा के हो जाएगा बे हर दिन पाठशाला जाते हैं। तो ये था चैप्टर 9 तीन सवाल। इसकी एक्सरसाइज मैंने आपको पूरी कराने की कोशिश की है, अपनी तरफ से समझाने की कोशिश की है। आशा करता हूँ आपने समझ पाई होगी। इस क्लास में इतना ही। That's all.